Hello students, welcome back to my channel, your channel PUNEET SIR KI PATHSHALA। और आज बहुत ही खूबसूरत सी सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है science. जी हाँ, science का पहला chapter class ninth, chapter number 1, matter in our surrounding. तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो जैसे कि पुनीत सर की स्टाइल में अगर आप समझो तो चैप्टर को मत समझो, चैप्टर के नाम को समझ लो, थोड़ा थोड़ा अंदाजा हो जाएगा कि चैप्टर के अंदर क्या होने वाला है। तो जैसे कि आप चैप्टर का नाम देख रहे हैं matter in our surroundings, तो हमारे पास सबसे पहला जो शब्द सामने आता है वो है matter. तो अगर आप लोग अपने आप से सवाल पूछें कि what is matter, बहुत सारी रिक्वेस्ट आने के बाद मैंने ये वीडियो बनाने की सोची और मैंने कहा आप इसकी सीरीज लेके आते हैं। तो आप सब लोग अपने आप से सवाल पूछेंगे कि what is matter, तो मैं आपको इसका जवाब देता हूं, matter is anything, anything that occupy, occupy space and have some mass. Mass क्या होता है? Mass is nothing but the fundamental property of any material. एक बेसिक प्रॉपर्टी होती है जो हर एक एलिमेंट के पास होती है, हर एक मटेरियल के पास होती है, हर एक matter के पास होती है। मास फंडामेंटल प्रॉपर्टी, वेट नहीं बोल रहा हूं, वेट मतलब वजन होता है, mass is different property, mass is fundamental. तो anything that occupy space and have some mass and can be, can be senses, can be sense by our sense organs. अब एक ऐसा मटेरियल या ऐसी चीज जो कि स्पेस ऑक्यूपाई करती हो, वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती हो इस रियल वर्ल्ड में, इस स्पेस टाइम वर्ल्ड में, इस स्पेस टाइम वर्ल्ड में। अब आप बोलोगे सर स्पेस टाइम क्या होता है? स्पेस तो आपको पता ही जहां आप रह रहे हो, लेकिन समय एक बहुत बड़ी यूनिट है। जैसे अगर मैं कहूं कि एक कार है और उस कार की स्पीड 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार है और इस 30 किलोमीटर को मैं अनंत रफ्तार दे दूं, अनंत रफ्तार मतलब इन्फिनिटी स्पीड दे दूं, तो क्या वो कार आपको दिखेगी? नहीं दिखेगी ना। क्या वो कार आपके लिए एग्जिस्ट करती है? नहीं। तो हमारा पूरी चीज स्पेस टाइम में चलता है। Space time is very important. तो स्पेस टाइम के अंदर कोई भी चीज जो स्पेस कवर करती हो उसके पास सब मास हो और वो सेंस की जा सके with the help of sense organ. Feel कर सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं, जो भी है वो सब क्या होगा? वो सब matter होगा। हमारी NCERT की किताब एक बात और बोलती है, वो क्या बोलती है वो सुनो। NCERT किताब बोलती है कि matter जो है, matter, all matters are in the are in the form of, are in the form of पंचतत्व। पंचतत्व मतलब फाइव एलिमेंट्स, पांच बेसिक एलिमेंट्स हैं, पांच तत्व हैं। पांच तत्व कौन-कौन से हो सकते हैं? पांच तत्व हैं earth, fire, sky, water. Earth, fire, sky, water और एक और बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका नाम है एयर। यस, ये पांच तत्वों में से कोई भी किसी भी फॉर्म में matter हो सकता है। Matter is nothing but, matter is nothing but that occupy anything that occupy space and have some mass can be sensed with the help of sense organs are called matter. और matter किस फॉर्म में है? Matter इन पांच तत्वों के फॉर्म में है। अब matter को देखें तो वो बोलता है एनीथिंग, लेकिन मैं कहूं एवरीथिंग जो तुम देखते हो, समझते हो और महसूस करते हो वो सब matter है। आप मुझे देख रहे हैं, matter है। आपने अपने कैमरे में देख रहे हैं, आपके पास वो भी matter है। मोबाइल matter है। आप सॉइल को देख लो, matter है। आप अर्थ को देख लो, वो matter है। हवा को देख लो, matter है। लिक्विड को देख लो, पानी को देख लो, पेट्रोल को देख लो, सब चीज matter है जो तुम्हारे आसपास है, चाहे वो सिंथेटिक हो या मैन मेड हो, matter तो है। इसका मतलब यह है कि हमारे आसपास, हमारे इकोसिस्टम में, हमारे एनवायरनमेंट में जो भी चीज है हमारे सामने, वो सब के सब matter है। Matter is nothing but which occupy space and have some mass. ये हमारी डेफिनेशंस थी, लेकिन अब हम उन चीज को फील भी कर सकते हैं। जैसे एयर, एयर हम देख नहीं पाते, डस्ट पार्टिकल्स जो एयर के अंदर मौजूद होते हैं वो सिर्फ टिंडल इफेक्ट की तरह देख पाते हैं, टिंडल इफेक्ट की वजह से देख पाते हैं, लेकिन वो भी तो matter है। Matter is nothing but, again I am repeating once again, matter it is nothing but which occupy space in the space time and have some mass can be sensed with the help of sense organs. और वो किस किस फॉर्म में होते हैं? वो होते हैं हमारे पांच तत्वों की वजह से, पांच तत्वों के फॉर्म में, earth, fire, sky, water, air, इन्हीं को बोला जाता है matter. आज सिर्फ introduction की बात करेंगे। अब बात करते हैं matter क्या हुआ, हमारे एनवायरनमेंट, हमारे सराउंडिंग की, जो मैं आपको बता रहा था, surrounding, matter in around surrounding. आप कोई भी चीज को देखते हो, जैसे पानी देखते हो तो पानी भी एक matter है, लेकिन आप बोलते हो वो लिक्विड है। आप आइस को ही, पानी के फॉर्म को अगर देखें तो आइस के फॉर्म में देखते हैं तो आप बोलते हो अरे तो सॉलिड है। और उसी आइस को जब तुम, या पानी को तुम जब बॉईल कर दो और वो पानी गैस के फॉर्म में उड़ जाए, वाटर वेपर्स के फॉर्म में उड़ जाए, हवा में विलुप्त हो जाए, छुप जाए, नहीं दिखे with the help of sense organ, तो तुम उसको बोल देते हो गैस। यानी matter हमारे आसपास, हमारे सराउंडिंग की बात कर रहा है, और इसी सराउंडिंग से मतलब है हमारे एनवायरनमेंट हमारे एनवायरनमेंट, हमारे इकोसिस्टम जहां तुम आसपास रहते हो माय डियर। समझ में आया क्या? सराउंडिंग, हमारे सराउंडिंग, हमारे आसपास के जितने भी एनवायरनमेंट में पेड़ पौधे, पशु पक्षी, एनिमल, बायोस्फीयर के अंदर हर एक चीज लिविंग हो या नॉन लिविंग, सब matter है। अब हमारे पास हमारी टीचर ने एक चौक का टुकड़े का एग्जाम्पल दिया था। उन्होंने कहा था कि ये चौक का टुकड़ा है, चौक का टुकड़ा है, matter किससे बना है वही तो बता रहा हूं। ये चौक का टुकड़ा है, इस चौक के टुकड़े को एक तोड़ो एक साइड फेंक दो, फिर एक और तोड़ो फेंक दो, एक और तोड़ो फोक फेंक दो, अलग अलग चौक नहीं, उसी तो चौक के छोटा, जब तक तोड़ते रहो, जब तक तोड़ते रहो, जब तक आखिरी कण ना आ जाए, उसी कण को बोला गया है matter से बनी हुई चीज, जिसको मतलब उन, उन कणों से मिलकर बनता है matter. और उसी कण का नाम लिया था डाल्टन ने अपनी एटॉमिक थियोरी में। मैं इसको एक्सप्लेन इसलिए कर रहा हूं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने अगले नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर में इस्तेमाल होगा डाल्टन एटॉमिक थ्योरी। बोला matter जिससे बना है ना उसका नाम है एटम, जिसको डिवाइड नहीं किया जा सकता, लेकिन बोहर बाबू ने और रदरफोर्ड ने इसको डिवाइड कर दिया था into three parts, electron, proton and neutron. लेकिन अभी डाल्टन एटॉमिक थ्योरी ने क्या बोला, चौक के टुकड़े का एक लास्ट वाला हिस्सा लेके आओ जिसको मैं डिवाइड नहीं कर पा रहा हूं, वही matter है, वही matter है। यानी matter किससे मिला है? टाइनी पार्टिकल से मिलकर बना है। किससे मिला है? टाइनी पार्टिकल से मिलकर बना है। अब सोचो कि वो चौक के टुकड़ों के सारे पार्टिकल एक साथ अटैच थे, यानी कहीं ना कहीं उन टाइनी पार्टिकल्स के बीच में कुछ अट्रैक्शन का फोर्स था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था। यानी टाइनी पार्टिकल से मिलकर बना है, लेकिन ये टाइनी पार्टिकल आपस में कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाते हैं। Tiny particles are combined to form matter, are combined to form matter, combined to form matter with the help of, with the help of some force, और उसी को बोला फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। ये जुड़े हुए हैं, इनको तोड़ने के लिए हम तो फोर्स लगाते हैं ना, जैसे लोहा है उसको तोड़ने के लिए ज्यादा फोर्स लगाया जाता है, चौक के टुकड़े को ज्यादा फोर्स नहीं लगाया जा सकता, लेकिन वो जुड़ा तो है ना। यानी हर matter आपस में जुड़ा हुआ है, हर एटम, हर छोटा पार्टिकल, टाइनी पार्टिकल को ही एटम बोला गया डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में। वो टाइनी पार्टिकल आपस में जुड़ा हुआ है विद द फोर्स, और उसी फोर्स को, उसी फोर्स को फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बोला गया। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन मतलब जोड़ने वाला फोर्स। अब आप बोलोगे सर हवा में कैसा होता होगा? हवा में यही फोर्स कम हो जाता है। लिक्विड में कैसा होता है? लिक्विड में और कम, मतलब एज कंपेयर टू सॉलिड वही फोर्स लिक्विड में क्या होता है, थोड़ा सा कम होता है एज कंपेयर टू सॉलिड। लेकिन हवा के रिस्पेक्ट में, अगर गैस के रिस्पेक्ट में बात करें तो लिक्विड में वो फोर्स कैसा होता है, थोड़ा सा ज्यादा। लेकिन सुनो, लेकिन सुनो, अभी मैं स्टेट ऑफ matter की बात नहीं कर रहा हूं, अभी मैं सॉलिड लिक्विड गैस की बात नहीं कर रहा हूं, अभी सिर्फ मैं matter की बात करने आया हूं। यहां पर matter क्या होता है? Matter is nothing but which occupy space in the time space and have some mass, can be sensed with the help of sense organs.
और किसके फॉर्म में है? पांच तत्व के फॉर्म में है। वो पांच तत्व कौन-कौन से हैं? Earth, fire, sky, water, air. और ये हमारे सराउंडिंग्स में है, इसलिए हम अपने बारे में बात कर रहे हैं। हमारे आसपास जो भी चीजें हैं उसको जानने की इच्छा रखते हैं ना, science. आज आप science चैप्टर पढ़ रहे हो भाई, और मैंने इसके पहले एट्थ में science जब स्टार्ट किया था तो मैंने बताया था कि science का शाब्दिक अर्थ है गेटिंग टू नो। अगर तुम्हारे आसपास कोई चीज तुमको दिखेगी तो तुम उसको जानने की इच्छा तो रखोगे ना, और वही हमारे आसपास दिखा, हमारे इकोसिस्टम में दिखा। और डाल्टन ने भी अपनी एटॉमिक थ्योरी में ये बोला है कि वो टाइनी पार्टिकल्स को ही क्या बोल दिया उनने, एटम्स। वो जुड़े हुए हैं आपस में with the force of attraction. और यही मेरे प्यारे बच्चों matter होता है। What is matter? Matter is nothing but which is made up of very tiny particles called atom. अभी मैं टाइप्स की बात नहीं कर रहा हूं। और can have some mass and occupy space in space time, can be senses with the help of sense organ, जैसे आईज, नोज, स्किन, ईयर, जो भी है तुम्हारे पास सेंस ऑर्गन, तुमको सब पता है। क्या मेरी बात समझ में आई? What is matter, matter in our surrounding. अगले लेक्चर में, अगले लेक्चर में हम टाइप्स की बात करेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट कर देना, नहीं तो मैं सीरीज नहीं लेके आऊंगा। कमेंट करो कि भाई समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है, कमेंट कर दो। अगर ये वीडियो समझ में आया तो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करो। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, लाल वाला बटन है दबा दो। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET SIR KI PATHSHALA। जय हिंद।